वेलकम 6th class student, we are doing question number 3rd of chapter number 1st knowing the number it's C part and D part of question number 3rd, insert comma suitably and write name according to international system of numeration, यह जो number आपको given है, इधर आपको Indian system के according comma place करना है, बारतिय पर्दिती जो होती है, आपकी संखे की पर्दिती होती है, उसके according आपको comma place करना है, and उसके जो numbers आपको form DVS को convert करना है, इसको change करना है, इसको चें साब्दिक रूप में लिखना है, यह आपको संख्या पर्दिती दी भी है, मतलब संख्या के रूप में दी भी है, so according to Indian system of numeration, first comma is always placed before 100th place visit, सबसे पहला जो comma लगता है, यहां से start करते है counting, once 10, 100, 100th से पहले, then 1000 and 10,000, फिर 10,000 प्लेस से पहले, then 100,000 प्लेस से पहले, then 100,000 प् लाग, 1000 की कोई डिटेल नही है, 46, in English, 9 करोर, 99,00, and 46, क्योंकि 1000 पे, 1000 प्लेस पे 0 है, 100 प्लेस पे 0 है, so in word form, we will write, 9 करोर, okay, 9 करोर, 99,00, लाग, okay, 99,00, लाग, now there is no detail about 10,000 and 1000 प्लेस सो, and 100 प्लेस सो, 99,00, 46, so 9 करोर, 99,00, 46, so now next part, 1, 10, 100, इकाई, दाही सेकड़ा, तो 100 प्लेस से सेकड़ा वाली जो आपकी डिजेट अस से पहले, 100 प्लेस अस से पहले, परस्ट क्वमा, then 1000, 10,000, 1000 और ये 10,000 जो पोजीशन पे आपकी डिजेट है, 10,000 पोजीशन पे, देन लेक 10 लेक 10 लेक पोजीशन से पहले 10 करोड तो यह भी करोड का ही नंबर है तो इन इंग्लिश वर्ड फॉर्म नेम अफ दिस नंबर इस नंबर इस नाइन करोड 84,32,701 9 करोड 84,32,701 9 करोड 84,32,701 so now write 9 करोड 84,30,32,701 9 करोड 84,32,701 9 करोड 99,46 so this is all about C and D part of question number 3 thank you